हाई गणीड इस जी सौक शियांש लोकम भाक तो माई चैनल और आज मैं ये वाला व्लोग आप लूग के साथ इस वाले चैनल पर शेयर कर रही हूँ रीजन मैं आप लोको वडियो के एंड में बताऊंगी क्योंकि मैं इस वहले चैनल पर vlog share नहीं करती हूँ लेकिन अभी कुछ reason हो गया है तो उसके लिए आपको व्लॉग end तक देखना पड़ेगा So guys, आज मैं जा रही हूँ अपनी friend की sister की शादी में Friend का नाम है Kanika और उसकी sister का नाम है साक्षी Yes, मैं साक्षी की शादी में जा रही हूँ तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ एक vlog share कर देते हैं और कुछ new हो जाएगा इस channel के लिए तो ठीक है, कुछ तो नया देखने को मिलेगा आप लोग को भी और ये fake nails मैंने लगाए हैं गर पर ही लगाए थे, शौट वीडियो आएगी तो शौट देखनी बिल्कुल भी मत भूलना अगर देखना चाते हो कि ये मैंने कहां से लिए और कैसे लगाए तो तो ना अभी जल्दी से quick transition मैं करने वाली हूँ और ये वाले clothes change करकर मेरको जो पहनना है और मेरा ना काफिर जादा टाइम से मन था white साड़ी पहनने का तो मैंने इस बार ही मंग वाली है और सब कुछ white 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 सा होने वाला है तो जल्दी से कपड़े change कर लेते हैं और quick transition के साथ मैं आप लोगो को दिखा देती हूँ कि मेरी ड्रेस लग्यासी रही है लेकिन बीच में मैं आप लोगो के साथ शेयर कर रही हूँ कि मेरा skincare मैंने क्या किया अभी दिख रहा है आपको काफी जादा shine सा कर रहा है ठीक है और prep and prime मैं कर चुकी हूँ बहुत अच्छे तरीके से बट मैंने कुछ skincare भी किया था मतलब फेशल किया था तो गाइस मैं शादी में जा रही थी तो वहाँ पर शादी वाला glow तो जरूरी था ना तो मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ मामा अर्थ की उप्टन फेशल किट विट टर्मरिक एंड सेफरन और यह बेस्ट है फोर ग्लोइंग स्किन के लिए साथ में ही made safe है तो मैंने किसी भी टाइप के पेरबिंस नहीं है टॉकसिंस नहीं है और हाश्फुल केमिकल से फ्री है साथ में ही मामा अर्थ हिक प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रैंड है और इंडियन ब्रैंड भी है और इसमेना six steps दिये हुए है जिनको आप घर पर ही आसानी से कर सकते हो और एक natural glow अपने face पर ला सकते हो और इसमेना turmeric मिलाए गई है जिसमें antioxidants और anti-inflammatory properties होती है जो आपकी skin को naturally glow provide करती है fight करती है science of aging से और protect करती है sun damage से साथ में इसमें मिलाए गया है seffron जो आपकी skin को soothe करता है repair करता है आपके cells को और आपकी skin को एक radiant glow provide करता है और ना mama earth ने अपनी official app भी launch कर दी है तो अगर आप वहाँ से purchase करते हो तो आपको काफी जादा exciting offers देखने के लिए मिल जाएंगे साथ में ये available हो जाएगी amazon, naika, flip card, purple और mama earth की official app पर और अगर आप official app से purchase करते हो तो आप मेरा coupon code यूज कर सकते हो जो है sensational 2022 जिस पर आपको extra 20% का off मिलेगा और इस facial kit में आपको six steps देखने के लिए मिल जाएंगे सबसे पहला है cleansing milk जो आपको deeply cleanse करेगा skin को second है face scrub जो dead cells को exfoliate करता है third is soothing gel जो आपकी skin को naturally hydrate करता है fourth is massage cream जो आपके blood circulation को improve करती है and fifth is face mask जो आपकी skin को और भी जादा brighten up करने में help करती है and last one is six step is moisturizing cream जो आपकी skin को और भी जादा brighter, smoother और rejuvenate करती है तो overall अगर आप इस facial kit को use करते हो आपको अपनी skin में naturally brighten up skin tone दिखाई देगा आपको sun tan भी remove करेगा ये gently exfoliate करेगा और आपको एक natural glow प्रोवाइट करेगा so guys अगर आप इसको purchase करना चाते हो तो link मैंने description में दिया हुआ है आप वहाँ से जाकर purchase कर सकते हो और कही पर भी कोई भी function है शादे related तो वहाँ जाने से पहले आप इसको अपने face पर use कर सकते हो और एक natural glow अपने face पर ला सकते हो मैं तो ना ये करने के बाद यार बहुत ही जादा खुश हो गई थी क्योंकि मेरा जो उसके बाद make up हुआ था ना बहुत ही जादा अच्छा हुआ था make up का जो base बैठा था वो बहुत जादा अच्छा बैठा था तो link मैंने description में दिया हुआ है और अबना फिर से move on कर लेते हैं शादी की तरफ क्योंकि मैं घर से निकल चुकी थी और बाहर थी वेट कर रही थी गाड़ी का फिर फिर आप लोगों से वही पर मिलती है so guys अभी हम जा रहे हैं और हम on the way और मैंना रोहित से बिलवा देती हूँ यह है रोहित मेरा पडोसी रवी का भाई अगर आप लोग मेरे व्लॉग्स लिखते हो तो आप लोग को पता ही होगा तो भाईया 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 अपना तूसरी शादी में गए हुए अपर ना भाईया मेरे को छोड़ गया था और भाईया ले में आ जाता अब मैंने सूचा के इसी की बाद चले जाती और इसी की साथ मापत आजाओंगी और जिसकी शादी है वो मेरी कॉलेज फ्रेंड की सिस्टर है उसकी शादी है और इसको मैंने बोला है यह कब तेयार हो कैरा क्या बैनू है रोहित कैरा क्या बैनू मैंने कोछ भी बैन ले लेकिन ना बन्यों की शादी है यह गुपता है जिसकी शादी है वो भी गुपता है तो कहता है मैंने का कोई लड़की बड़ी की बसंद आएगी तो देख लें में बात करने किया रहा तो प्रपर सूट बैड के चलना पड़ेगा कोट कोट वैंद चला पड़ेगा तो यह प्रॉपर रेडी हो क्या है तो ठीक है अब यह मौ अंदर वे है और जब पहुच जाएंगे तो मैं आप लोगों से वहां बन दो शुकार नाद जाना है कहीं पर लेट्स ए कहा पर है कम गशेएंगे तो बाहर निका पिलके यह जा जाएंगे नेंएगे और अच्छी लगए है साक्षी की शादि हैंशी और और क्या और अदर मुलेगे और अंदर मुलेगे तो घरिया अधीया और तो यह अधीज मने पारों दो शेच सेच सेच्ट वो हमेंगे। तो गाइज अभी मैं पहुंच चुके हूँ साखशी हैलो ये कनिगा के हस्वेंड है सनी और गाइज हमेशे यहां पर म्यूजिक चल रहा था शादी थी तो म्यूजिक चलना तो बनता था जिसकी वज़े से मुझे वाइस ओवर करनी पड़ती है तो यहां पर मैं थोड़ी से वाइस ओवर कर रही हूँ और आप लोगों को लोकेशन दिखा रही हूँ जहां पर यह शादी थी ग्रैंड मिलन वहां का इंटीर कैसा था तो गाइज यह है साक्षी और यह है मेरी फ्रेंड करनी का इसकी सिस्टर है साक्षी इसकी शादिया हां बहुत अच्छी लग रही है और लहंगा भी देख लो और वो जो साक्षी सेलेक्शन की में वीडियो डालती हूँ ना वो इसी के नाम पर है उसका लहंगा भी बहुत जादा सुन्दर है और यह है वो जो अकाश में यह दिखते है ना उनकी वाइफ भाबी है का निका क गिताई जी है हां यह ताई जी है अब हम ब्राइटर उसे मिलने आई थी और आप लोगों से मिलूँगी अंदर जाके ठूसूंगी थोड़ा बात तब आप लोगों के साथ शेयर करोंगी और साक्षी बहुत अच्छी लग रही है सच्छी बारी आती है खाने की तो खाने क पापा है ना उनकी शौप है चान्दी चौक में सूट्स की साक्षी सेलेक्शन नाम से मैंने उनकी काफी सारी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की हुई है तो आप बहुत जादा अमेजिंग होता है तो खाना तो सीरियसली बहुत जादा अच्छा था तो मैंने काफी पसंद भी आया और अगेन यहाँ पर मैं वाइस ओवर इसलिए कर रही हूँ क्योंकि पीछे से म्यूजिक बज़ रहा था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकती थी और यह जो पास्ता पीजा मैदा वाली चीज़े होती है ना मैं बहुत कम खाती हूँ क्योंकि बहुत लड़ा करते थे यह दो भाई है और इनकी सिस्टर नहीं है तो इनको मैं ही राखी बानती हूँ हमेशा से मेरे से एक दो साल दोनों छोटे हैं और हम बहुत लड़ते थे मतलब मेरी इतनी मेरे भाईयों से लड़ाई नहीं होती थी कभी भी क्योंकि वो दोनों बड चेक शादी ओल डोल प्रॉपर बज़ रहा था बहुत मज़ा आया मैंने बहुत अंजोई किया शादी में और मैं रात को आई थिंक डेड़िया पोने दो बजे घर आई थी और यह कंप्लीट मेरा लुक है आप लोगों ने अगर मुझे इंस्ट्रेग्राम पर फॉलो किया तो अब दुलहन की एंट्री हो रही है और इसका लेहंगा वगयरा यार काफी स्था अच्छा लग रहा था मेंक आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए कि आजकल क्या चल रहा लेंगा कितना सुंदर है तो अभी थोड़ी सी एंट्री आप एंचॉय कर लो और मैं आप लो झाल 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 तो आप मुजिक बन दो चुका है और ये ना सारा का सारा सबन ये गया है क्या है? नहीं अभी नी ये कॉफी लाया था बट अभी नी पीनी तो हम सारा ये खाने मलें और आई तिंग मैं डिनर तो आप करूंगी नी अल्रडी इसने इतना खिला दिया है बस ये ही खाएंगे और अभी मैंने ना सगन भी नी दिया है तो आप मुजिक ना फिर से स्टार्ट हो गया है और मुजिक ना आधा मज़ा खराब कर देता है व्लॉग का बट मुजिक की बिना शादी की इस काम की तो मुजिक होना तो बहुत ही जादा जरूरी है तो हम लोगों ने बहुत खाया और मैंने और रोहित ने बहुत बाते की जम के बाते की ऐसा लग रहा था कि मैंने और रोहित ने कबसे कोई बाती नहीं किया बिल्कुल पडोस वाला घर है हमारी च्छते एकदम मिली हुई हैं इधर से हम गूमते रहते हैं बट हाँ हम ऐसे बैठकर कभी बात नहीं की थी तो हमने बहुत सारा discussion किया और बहुत सारी पते नहीं क्या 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 बाते की बहुत अच्छा लगा और बहुत खाया तो शादी ओवर ओल बहुत अच्छी रही और अब मैं आपको ले चलती हूँ स्टेज पर और मैं दिखा देती हूँ कि गर्ल और गर्ल दुने साथ लग रहे थे यह आप देख लो उसके बाद ना डांस भी आता कॉर्स या डांस तो होते है गर्ल का गुरूम का और गुंबल को एक गुमते है तो मुझे लगता है कि यार मुझे भी गिंबल लेना चाहिए विडियो को बहुत जादा प्रॉब्लम आती है लेकिन मैं हमेशा ध्यान देती हूं इन सारी चीजहों पर यह मेरी फ्रेंड है और यह कानिका के हस्भेंड है और वो चलेके कहते हैं तुम दोनों फोटो खिच वालो तो इसकी फ्रेंड्स विज़े सर्फ मैं आई वी थी हम कॉलिश टाइम के फ्रेंड्स हैं और सर्फ मैं इंवाइटिड थे तो बहुत अच्छा लगा अपनी पुरानी फ्रेंड्स से मिलके यार अच्छा तो लगता है यह तन्य टाइम बाद हम मिलते हैं तो थोड़ा सा खाने का भी मैं दिखा देती हूं कि क्या क्या अविलेबल था और मैंने वहां पर खाया था मूंग की दाल का हलवा क्योंकि मेरा बहुत जादा मन हो रहा था और मैं उसको देखने के बाद ना रुकी नहीं पाई तो पहले तो नहीं आप देख खाने में कितनी सारी चीज़े और कितनी वेराइटी अवेलेबल थी कंप्लीट मैं आप लोग के साथ इसलिए शेयर कर रहे हूं प्रॉपर व्लॉग मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि हो नहीं पाता है अगर मैं अपनी रिष्टदारियों की शादी में जाती हूं तो वहां मुझे मिल चुका है मेरा मूंकी दाल का हलवा और अब मैं इसको खाने वाली हूँ कॉल से ख्रेविंग हो रही थी मेरे को कि मुंकी ताल कहला है मैं शादी में जागे खाऊंगी है वरना मैं मम्मी से बनवागी खाती हूँ अच्छा है और नहीं को बाद होतातू तो निगा के पापा की ना चांदी चौक में सूटो की शॉप है तो आम शॉर कि यहां पर जितने भी कुक है न मतलब जो शेफ हुआ है वह चांदी चौक है उनसा पुरानी दिल लेगा है आइम शॉर बाकि मैं उससे पूछके ना आप लोगो को मैंशन कर दो में स्क्रिट पर तो खाना काफी जादा टेस्टी है यहां पूने क्या लिया है रसमलाई हाँ खाँ खाँ एन फाइनली वी अर गोइंग बैक रात को डेड़ बजे और सड़के एकदम खाली पड़ी हुई है 10 से 15 मिनिट में हम घर पहुँच गए थे आराम से क्योंकि complete जितना भी रास्ता था वो पूरा का पूरा खाली बड़ा हुआ था और हम अराम से safely drive करकर अपने घर पहुच चुके थे रास्ता देख लो रास्ते का तो क्या ही दिखा हूँ चलो अब डिरेक्ली घर पे चलते हैं तो काइस मैं घर आ गई थी चेंज वगेरा कर लिया था और व्लॉग की अंडिंग करनी रह गई थी तो आई रेली होप कि आप लोग को यह वला व्लॉग पसंद आया होगा और यह जो मैंने व्लॉग इस पर शेयर किया है ना उसका reason यह है कि जो मेरा व्लॉग चैनल है उस पर ज्यादा व्यूज नहीं आते हैं और इस वले चैनल पर content थोड़ा कम पढ़ जाते हैं मतलब अगर मैं दो जगा shift कर देती हूँ ना चीजे तो यार मैं focus नहीं कर पाती हूँ तो मेरी कोशिश है जिस एक्सपेरिमेंट आगर इस वले चैनल पर vlog पर ठिक ठाक व्यूज